हाय एवरीवन, काफ़ी लोग सेलिब्रिटीज़ जैसा लगना चाहते हैं, चाहते हैं कि उनके जैसी स्किन और हेयर हो, लेकिन वो सोचते हैं कि सेलिब्रिटीज़ नेचुरली ही देखने में इतने अच्छे हैं। तो आज की video में मैं आपको बताना चाहूँगी कि सेलिब्रिटीज़ भी अपनी स्किन और हेयर पे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तभी वो अपनी लुक्स को मेंटेन कर पाते हैं। आज की video में मैं आपको Ranbir Kapoor के बारे में बताना चाहूँगी। Ranbir Kapoor एक बहुत ही पॉपुलर सेलिब्रिटी हैं और इनकी स्किन और हेयर के बहुत चर्चे हैं और लोग सोचते हैं कि नेचुरली गुड लुकिंग है। तो आज हम देखते हैं कि Ranbir Kapoor ने अपने हेयर स्टाइल को कैसे इतने सालों से मेंटेन किया हुआ है। देखिए, सबसे पहले इनकी जो मूवी आई थी 2007 के आसपास, ये थी सावरिया, जिसमें ये मुझे भी बहुत अच्छे लगे थे। सावरिया में अगर आप इनका हेयर स्टाइल देखें तो इनके आगे बैंग्स थे, तो बैंग्स से पता नहीं चल रहा कि इनकी हेयर लाइन कैसी है, लेकिन ये ज़रूर पता चल रहा है इनके बैंग्स से कि चाहे बाल झड़ नहीं रहे होंगे लेकिन बाल बहुत फाइन हैं, सॉफ्ट हैं और ये इनके बैंग से नज़र आ रहा है। तो जब बाल फाइन होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, तो थोड़ा झड़ने के चांसेस ज़्यादा हैं और वो अगर झड़ेंगे तो उतना घनापन नहीं रहेगा क्योंकि बाल ऑलरेडी बहुत पतले हैं। बाल ऑब्वियसली अगर कर्ली हैं, हार्ड हैं, कोर्स हैं, तो वो झड़ने के बाद भी काफ़ी हद तक डेंसिटी मेंटेन रहेगी, लेकिन फाइन बाल होंगे तो ऐसे लोगों में बाल जब झड़ते हैं तो गंजापन नज़र आना जल्दी शुरू हो जाता है। उसके बाद इनकी एक और मूवी आई जिसमें ऐसा पता चल रहा है कि शायद इन्होंने हेयर फाइबर लगाया हुआ है, तो वो भी आप फोटो सारी स्क्रीन पे देख सकते हैं। शायद इन्होंने हेयर फाइबर लगा के वो घनेपन की लुक दी है और क्योंकि अभी ये शायद पूरी तरह से प्रिपेयर्ड नहीं थे हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। उसके बाद एक और मूवी आई 2010 में जिसमें ऐसा लग रहा है कि शायद इन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट कराया है, लेकिन धीरे धीरे फिर 2013 तक समझ आ गया कि ये हेयर ट्रांसप्लांट बहुत अच्छा नहीं हुआ है, क्योंकि इसमें ये पता चल रहा है कि इन्होंने बॉर्डर नज़र आ रहा है, इस जो आप ये स्क्रीन पे भी फोटोग्राफ देखेंगे बॉर्डर नज़र आ रहा है, मार्जिन पूरा बना हुआ है, लेकिन ऊपर से जब लाइट पड़ रही है तो पता चल रहा है कि ये घनापन कम हुआ हुआ है, ऊपर से गंजापन बालों के बीच में से नज़र आ रहा है जब ऊपर से इस फोटोग्राफ में लाइट पड़ रही है, लेकिन मार्जिन नज़र आ रहा है, जिसका मतलब क्या है कि मार्जिन बॉर्डर पूरा बन गया है लेकिन अंदर बाल उतने फिल नहीं किए गए, उतनी डेंसिटी नहीं दी गई, या फिर ये हुआ कि बहुत ही तेज़ी से इनके बाल झड़ रहे थे इसलिए वो अच्छी डेंसिटी देने के बावजूद वो बाल झड़ने की वजह से वो मार्जिन वहीं रह गया बॉर्डर, और अंदर के बाल फिर से झड़ गए और वो फिर हल्के हो गए। तो अब इसके बाद ये पता चलता है एक मूवी में ऐसा देखने से लग रहा है कि शायद इन्होंने विग लगाई हुई है, तो ये हम ऑब्वियसली श्योर नहीं है कि इन्होंने विग लगाई है कि नहीं, हेयर फाइबर के लिए, हेयर ट्रांसप्लांट के लिए भी हम श्योर नहीं हैं, लेकिन ये सब हम वही देख रहे हैं कि जो फोटोग्राफ्स में हमें नज़र आ रहा है, जो हमें इन वीडियोज़ में, इन सॉन्ग्स में नज़र आ रहा है, तो उससे हमें पता चल रहा है कि शायद इन्होंने विग लगाई है। और उसके बाद आप देखेंगे 2016 की ये फ़ोटोग्राफ जिसमें कि ऐसा लग रहा है कि वापस से बाल बहुत अच्छे हो चुके हैं, हेयर लाइन बहुत अच्छी हो चुकी है, तो ऐसा लग रहा है कि शायद इस समय ये इनका सेकंड हेयर ट्रांसप्लांट है या फिर हो सकता है यही इनका पहला हेयर ट्रांसप्लांट हो, और जिसमें कि इनके बाल काफ़ी अच्छे बन गए। इस दौरान ऐसा भी था कि ये अपनी सारी सोशल अपीयरेंसेज में ये कैप्स पहनते थे। तो ऐसा भी हो सकता है कि उस दौरान क्योंकि बाल काफ़ी हल्के थे तो ये इस वजह से अपनी सोशल अपीयरेंसेस में कैप्स, विग्स और हेयर फाइबर का इस्तेमाल करते थे। क्यों इनके बाल इतनी तेज़ी से झड़ रहे हैं? वैसे देखा ये जा रहा है कि शायद फैमिली हिस्ट्री उतनी स्ट्रॉन्ग तो नहीं है, क्योंकि उनके पेरेंट्स के बाल तो काफ़ी अच्छे ही हैं इस एज तक, लेकिन अब क्यों इनके बाल इतनी तेज़ी से झड़े? अगर फैमिली हिस्ट्री नहीं थी तो वो भी बताना चाहती हूँ। देखिए, ऑफ कोर्स हमारी डाइट और लाइफस्टाइल का बहुत ज़्यादा रोल है हमारे बालों पे, जिसकी वजह से काफ़ी बार लोगों के कम एज में बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं। और दूसरा एक बहुत कॉमन कारण है कि अगर आप हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा यूज़ करें, जो ऑब्वियसली सेलिब्रिटीज़ बहुत ज़्यादा यूज़ करें, तो उस वजह से भी बाल आपके डैमेज हो जाते हैं। तीसरी बात यह है कि अगर बाल फाइन हैं, जैसे इनके हैं, जो हमारी सावरिया मूवी में पता चल रहा है कि बाल बहुत ही फाइन हैं, तो इतने फाइन और सॉफ्ट बाल होंगे तो वो ज़्यादा जल्दी झड़ने का चांस है। उसके अलावा बाल ऐसे भी झड़ सकते हैं कि जो स्मोकिंग से, स्मोकिंग एक बहुत कॉमन रीज़न है जो लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन स्मोकिंग का बहुत ज़्यादा रोल है क्योंकि ये आपके एंड्रोजन लेवल्स को बढ़ाता है। इसलिए स्मोकिंग का, ये मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोज़ में बताया कि स्मोकिंग से हेयर फॉल बहुत तेज़ी से बढ़ सकता है। तो हो सकता है ये कुछ रीजंस रहे हों कि जिसमें इनका बहुत यंग एज में, बहुत छोटी एज में फैमिली हिस्ट्री ना होने के बावजूद भी इनका हेयर फॉल जल्दी शुरू हो गया। उसके बाद हमने इनको देखा ब्रह्मास्त्र में 2022 में, जिसमें कि इनके बाल बहुत अच्छे लग रहे हैं, डेंसिटी काफ़ी अच्छी है। तो ये हो सकता है कि इनका ये 2016 का ही हेयर ट्रांसप्लांट है जो रिजल्ट इनका सस्टेन किया हुआ है, या फिर बीच में फिर से एक हेयर ट्रांसप्लांट हुआ है। तो अब आप ये समझ चुके होंगे कि सेलिब्रिटीज़ भी अपनी स्किन और हेयर के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सब लोग नेचुरली गुड लुकिंग हैं, उनके बाल और उनकी स्किन नेचुरली इतनी अच्छी है, वो लोग भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। और ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आप अच्छा दिखना चाहते हैं तो आपको अपने स्किन और हेयर पे कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। एक और चीज़ जो आपने इस केस स्टडी से नोटिस करी वो ये कि आपका एंड रिजल्ट बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। आपके बाल कैसे हैं, आपका डोनर एरिया कैसा है, आपकी डाइट, आपका लाइफस्टाइल कैसा है, हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट, स्मोकिंग तो नहीं करते। लेकिन एक चीज़ जो आपके हाथ में है वो है सही डॉक्टर ढूंढना, क्योंकि अगर सही डॉक्टर हो गए हेयर ट्रांसप्लांट के तो आपका रिजल्ट हो, अच्छे होने के चांसेस आप बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप आ, सही डाइट, हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करें। और आ, अगर आपके हेयर से रिलेटेड कोई भी कंसर्न्स हैं, कोई भी सवाल हैं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए। आप स्किन और हेयर के ऐसे और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए मुझे यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब और इंस्टाग्राम हैंडल है dmctrichology और dadu medical centre.